Hi everyone, welcome to back another video. Bangladesh, Pakistan, Nepal किसी भी मुल्क से अगर saudi arab में हाउस ड्राइवर का काम के लिए नया आना चाहते हो या नए आए हो, खास करके ये वीडियो उन लोगों के लिए है। कौन सा रोड में कितना स्पीड में चलना चाहिए, कौन सा कैमरा कितना फाइन मारेगा, रेड लाइट में अगर फाइन मारता है तो उसका पैसा कौन भरेगा, बहुत ऐसे सारे बात है जो इस video में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाले सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। रोड में जो कैमरा लगा हुआ रहता है, इस कैमरे का काम होता है सिर्फ गाड़ी का स्पीड को ट्रैक करना। जिस रूट में जितना स्पीड है उस रूट में एक बोर्ड लगा हुआ रहेगा कि इस रूट में इतना स्पीड है। अगर 80 का स्पीड है तो वो लिखा रहेगा 80, अगर 90 का स्पीड में है तो 90 स्पीड लिखा रहेगा, अगर 100 का स्पीड में गाड़ी चलाना है तो 100 लिखा रहेगा, 110 होगा तो 110, 120 होगा तो आपको 120 में ही गाड़ी चलाना है। जिस रूट में जितना स्पीड है आप लोगों को उतना स्पीड में ही गाड़ी चलाना है। अगर ज़्यादा स्पीड में गाड़ी चलाते हो तो क्या ये जो कैमरा है ये कैमरा फ्लैश मार देगा। इस कैमरे का सिर्फ काम है गाड़ी का स्पीड को ट्रैक करना। देखिए कुछ इस तरीके का ये कैमरा काम करता है। अगर आप स्पीड में ज़्यादा जाते हो तो आपको कैमरा फ्लैश मार देगा। 300 से 2000 रियाल तक फाइन आएगा, स्पीड का हिसाब से फाइन आएगा। इसका जितना फाइन आएगा जिसके नाम पे गाड़ी है उसके फ़ोन में मैसेज आएगा और गाड़ी जिसके नाम पे है उसके आईडी में ये फाइन आएगा। अगर आपका कपिल के नाम पे गाड़ी है, कपिल के ऊपर फाइन आता है तो ये जो पैसा है ड्राइवर से ही काटेगा कपिल। अगर गाड़ी में कोई बैठा रहता है, वो बोलता है गाड़ी को थोड़ा स्पीड चला के ले जाओ, तो आप लोगों को स्पीड में नहीं चलाना है। आप लोगों को जितना स्पीड रोड में लिखा हुआ है उतना स्पीड में आप लोगों को गाड़ी चलाना है। रोड के ऊपर ये जो कैमरा लगा हुआ है इसका काम दो ही है। एक है सीट बेल्ट का। अगर आप इसके नीचे से गुजरते हो, सीट बेल्ट नहीं लगाते हो तो आपको 150 से 300 रियाल तक फाइन आएगा। और इसका काम दूसरा है, अगर आप फ़ोन में ऐसा बात करके जाते हो या फ़ोन कान में लगा के जाते हो तो ये जो कैमरा है फ्लैश मारेगा और आपके गाड़ी जिसके नाम पे है उसके ऊपर 500 रियाल फाइन आएगा। इसका भी जो जितना पैसा है वो ड्राइवर से ही काटेगा, क्योंकि ये गलती ड्राइवर का है, गाड़ी जिसका है उसका गलती नहीं है। तो ड्राइवर का गलती से जितना ही फाइन आता है वो सारे पैसा कपिल काट लेगा। तीसरा है सबसे बड़ा, वो है रेड लाइट वाला फाइन। तो देखिए रेड लाइट से पहले कुछ इस तरीके का कटा हुआ रास्ता रहता है, तो आपको अगर डायना साइड जाना है तो आराम से चला जाइएगा। अगर रेड लाइट से पहले ऐसा काटा हुआ नहीं रहता है तो आपको उस टाइम क्या करना है, देखिएगा बोर्ड में लिखा हुआ रहेगा कि आपको गाड़ी रेड लाइट से पहले रोक के फिर जाना है। देखिएगा stop before turning right on red.
तो इसका मतलब यही है आपको गाड़ी रोकना है, मतलब रेड लाइट हो गया है तो आपको डायना साइड में थोड़ा सा गाड़ी रोक के उसके बाद 20 के स्पीड का नीचे आपको जाके डायना साइड में जाइएगा तो आपको फ़ाइन नहीं आएगा। अगर 20 के ऊपर से जाते हो तो भी आपका फ़ाइन आएगा, और अगर गाड़ी रोक के नहीं जाते हो, एकदम आके अलातुल चला जाते हो तो आपको 3000 से लेके 6000 रियाल तक फ़ाइन आएगा। इसका भी जितना फ़ाइन आएगा वो ड्राइवर को ही भरना पड़ेगा। गाड़ी जिसका नाम पे है उसके आईडी में फ़ाइन आएगा और उसका फ़ोन में मैसेज आएगा कि आपका ये कैमरा में फ्लैश मार दिया। तो आप लोगों को ऐसा गलती नहीं करना है। आप लोग अगर रेड लाइट होता है तो रेड लाइट कभी भी क्रॉस करके मत जाइएगा, क्योंकि इसका जो फाइन है बहुत बड़ा। एक ड्राइवर का जो सैलरी होता है 1500 से लेके 2000 रियाल तक, अगर 3000 फाइन आ जाएगा तो आपको दो महीना या डेढ़ महीना का सैलरी पूरा काट लेगा। तो उसी हिसाब से आप लोगों को गाड़ी चलाना है। और एक गलती होता है बहुत भाई से, इस गलती से आप लोगों को घबराना नहीं है। जैसे आप रेड लाइट क्रॉस करते हो, क्रॉस करते ही सामने गाड़ी ख़राब हो जाता है, उसके वजह से आपका गाड़ी का फ्लैश मार देता है, तो इसमें आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है। मरूर वाला जब फ़ोटो चेक करता है कि ये गाड़ी एक्सीडेंट हुआ है या गाड़ी ख़राब हो गया है, उसके वजह से पीछे का बंदा का कैमरा फ्लैश मार दिया, तो उस टाइम वो लोग फ़ोटो डिलीट कर देता है, तो उस टाइम फ़ाइन नहीं आएगा। तो आई होप कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। आज का वीडियो में आप लोगों को कुछ अच्छा जानकारी मिला है। जो भी कोई भाई नया आया है या नया आना चाहता है, आप लोग ये सारे रूल फॉलो करके चलाइएगा गाड़ी, तो आप लोगों का कुछ भी फाइन नहीं आएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जो भी कोई भाई नया आना चाहता है उन लोगों को पता चले कि यहाँ पे रेड लाइट का फाइन कितना लगता है, रेड लाइट से कैसे बचना है। अगर इस वीडियो को फेसबुक पेज में देख रहे हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि और भी भाई को पता चले। आप लोगों को अगर और भी कुछ पूछना है तो इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कीजिए, वहाँ पे आप हमसे सवाल कर सकते हो, आप लोगों का सवाल का भी जवाब देंगे। इंस्टाग्राम का आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।